दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Oppo A57 mobile का मेन बोर्ड किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर खोलने के बाद इसके ऊपर हिस्से पे जो मेन बोर्ड है इस पर जितने पेज भी लगे उन सबको निकाल दे और इनको ध्यान में रखें। इसमें अक्सर छोटे बड़े पेज होते हैं, जहाँ से आपने छोटे पेज निकाले थे वहाँ पर छोटे पेज लगाने हैं, जहाँ पर बड़, जहाँ से बड़े पेज लगा निकाले थे वहाँ पर बड़े पेज लगाने। तो पेज निकालने के बाद सबसे पहले अपनी बैटरी डिस्कनेक्ट करनी है। उसके बाद ये सारे जैक निकालने हैं, टच वाला जैक, डिस्प्ले वाला जैक, चार्जिंग फ्लेक्स वाला जैक और एंटीना केबल निकाल कर इसका मेन बोर्ड निकाल ले। मेन बोर्ड निकालने के बाद इससे कैमरे वगैरह, ये फ्रंट और बैक कैमरा भी डिस्कनेक्ट कर दे, क्योंकि नए बोर्ड में कैमरे नहीं आते हैं। अगर आप किसी पुराने मोबाइल से निकाल रहे हो तो उसमें आपके कैमरे मिल जाएंगे। तो अगर आपके भी कैमरे भी ख़राब है तो वो भी तब्दील कर दे, इसमें गर्द वगैरह हो या जो कैमरा आपको सही लगे वो कैमरा लगा दे। तो दोस्तों, कैमरे लगाने के बाद इस बोर्ड को मोबाइल की हड्डी में रख दे और इसको सही तरह से बिठा दे। बिठाने के बाद इसके जैक लगा दे और इसके बाद एंटीना केबल, इसके साथ एहतियात करें, इसका के, इसके एंटीना केबल का जो जैक है बहुत कमज़ोर होता है। डिस्प्ले जैक भी लगा दे। सबसे आखिर में आपने बैटरी को कनेक्ट करना है और इस पर पेच लगा दे। दोस्तों, जो पेच आपने यहाँ से उतारते वही पेच लगाए, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। और जहाँ पर छोटे पेच लगते हो वहाँ पर छोटे पेच लगाए, जहाँ पर बड़े लगते हो वहाँ पर बड़े लगाए। पेच लगाने के बाद इस पर एक कवर रख कर इसको थोड़ा सा जोर दे दे तो ये आसानी से बैठ जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है।